मोबैक इनोवेशन ने शुरू की doorstep EV चार्जिंग सर्विस। अब घर बैठे चार्ज होगा आपका EV. इलेक्ट्रिक मोबिलिटी सॉल्यूशंस प्रोवाइडर Mobeck innovation ने बुधवार को ऐलान किया कि अब ग्राहकों के इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए डोर स्टेप चार्जिंग की सुविधा दी जाएगी। डोर स्टेप ईवी चार्जिंग सर्विस के शुरुआती दौर में दिल्ली-एनसीआर में लगभग 2 लाख से अधिक इलेक्ट्रिक वाहन उपयोगकर्ता लाभान्वित होंगे। इलेक्ट्रिक मोबिलिटी सॉल्यूशंस प्रोवाइडर Mobeck innovation ने बुधवार को ऐलान किया कि अब ग्राहकों के इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए डोर स्टेप चार्जिंग की सुविधा दी जाएगी। डोर स्टेप ईवी चार्जिंग सर्विस के शुरुआती दौर में दिल्ली-एनसीआर में लगभग 2 लाख से अधिक इलेक्ट्रिक वाहन उपयोगकर्ता लाभान्वित होंगे। मोबैक इनोवेशंस ने अपने एक बयान में कहा, इसे कंपनी के ऐप के जरिए बुक किया जा सकता है। ऑन द डोर चार्जिंग सेवा का उपयोग करने के लिए ग्राहक प्ले स्टोर से Mobeck portable EV charging Android app download कर सकते हैं। इस सर्विस के तहत कंपनी द्वारा जारी ऐप के जरिए इलेक्ट्रिक व्हीकल मालिक अपनी सहूलियत के हिसाब से चार्जिंग वैन को बुला सकते हैं। ये सर्विस किसी भी ईवी मालिक के उस समय बेहद काम आ सकती है जब रास्ते में उसकी इलेक्ट्रिक कार का चार्ज पूरी तरह से खत्म हो गया हो। बता दें कि वित्तीय वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही के अंत तक कंपनी अपनी इस योजना को बेंगलुरु, हैदराबाद, लखनऊ और जयपुर सहित टियर 1 शहरों में परिचालित करेगी। ऐसा करके कंपनी का लक्ष्य महानगरीय क्षेत्रों में 10 लाख से अधिक ग्राहकों को सेवा प्रदान करना है। मोबेक इनोवेशन के संस्थापक और सीईओ हैरी बजाज का कहना है कि कंपनी को दिल्ली-एनसीआर में उपभोक्ताओं से मजबूत और सकारात्मक प्रतिक्रिया मिली है। आगे उन्होंने कहा कि इसके आधार पर हमने शीर्ष मेट्रो शहरों में निवेश करने के लिए एक सुनिश्चित कदम उठाया है, जो ऑटो सेक्टर के बुनियादी ढांचे की अपर्याप्तता की चुनौतियों का समाधान करता है। डोर स्टेप ईवी चार्जिंग सर्विस को लेकर मोबैक इनोवेशन कंपनी का कहना है कि mobile charging van fast charge तकनीक की मदद से कम समय में इलेक्ट्रिक वाहनों को 80% स्तर तक तेजी से चार्ज कर सकती है। इसी तरह के और अपडेट्स के लिए कृपया अपने Airr News चैनल को सब्सक्राइब करें और जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो तत्काल सूचना के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। डोर स्टेप ईवी चार्जिंग सर्विस से इलेक्ट्रिक वाहनों को चार्ज करना कितना आसान होगा, कमेंट्स जरूर करें।